दोस्तों नमस्कार मैं जगनाद गौतम देश रोजाना यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं हर्यान अविधान सवा कि चुनावों की हल चल बहुत तेज हो चुकी है संभावित उम्मीदवार अपने आकाओं के धर्वाजे खट-कटा रहे हैं लेकिन इसी बीच एक जेजेपी दुसरें चोटला की ऐसी पार्टी भी है जिसके सारे विधायक जैसे ही सत्ता गई एक एक करके उनका साथ छोड़ गए हैं जब तक सत्ता थी तो दसों के दसों विधायक इखटे थे सत्ता का मजा लोट रहे थे आनंद ले रहे थे सत्ता सुक भोग रहे थे लेकिन जैसे ही भाजपा ने जजपा को बहार निकाला सत्ता से एक एक कर सारे विधायक भाग लिए अब दुसें चोटा लाकी जो सबसे बड़ी समझ्या है दावा तो वो नब्बे सीटों का कर रहे हैं लेकिन उन्हें ढूंडे उम्बीदवार नहीं मिल रहे हैं दस में से साथ विधायक उन्हें छोड़ कर जा चुके हैं और मा बेटा यानि नेना चोटाला और दुसें चोटाला इनकी तो पार्टी हैं बस एक विधायक अब इनके साथ बचा है जो जुलाना से अमर्जे सिंग धाड़ा विधायक जीते थे बस एक विधायक दसमें से उनके साथ हैं लेकिन दोस्तों सत्ता का कुछ रास्ता ही ऐसा है सत्ता है तो सब साथ है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि जब 2019 में इनेलो दोफाल हुई थी तो उनको कोई आसानी से कंडिडेट मिल गए थे बलकि दुसन चोटाला को वो कंडिडेट मिले थे जिनको कांग्रेस या इनेलो से टिकट नहीं मिला था यानि जिनोंने कांग्र टिकट ने मिलने पर भाजपा और जजपा के साथ बगावत की थी और दुसन चोटाला के खेमे में आकर टिकट लिया चुड़ाव जीते और सक्ता सुख भी बहोगा जयसा कि मैंने कहा कि ये विदायक भी सारे जो जीते थे उधार के विदायक थे दूसरी पार्टियों से आए हुए थे यदि हम इनकी नाम की चर्चा करें तो अनूप दानक इनेलो सो विद्रो कर कर आए थे इसवर सिंग कांग्रेश से विद्रो करके आये थे रामकरनकाला भी कांग्रेश को छोड़ कर आये थे जब कांग्रेश ने उन्हें टिकट नहीं दिया था देवेंदर बबली भी ऐसे ही थे जिसको कांग्रेश ने टिकट नहीं दिया तो जजपा से चुनाव लग लिए जोगी राम सिहाग भाजपा को छोड़ कर आए थे राम कुमार गौतम भाजपा को छोड़ कर आए थे और राम निवास सुर्जा खेडा भी भाजपा को छोड़ कर आए थे यानि ये सारे अपनी अपनी पार्टियों के वो विधायक थे जिनको उनकी मूल पार्टियों ने टिकट नहीं दिया था लेकिन दुसेन चोटाला ने उनको टिकर दिया और वो जीत गए अब दुसेन चोटाला के सामने जजपा का अस्तित बचाने का सवाल है किस तरीके से साड़े चार साल सबने मिलकर शुक भोगा सता शुक भोगा दुसेन चोटाला डिप्टी सी एम रहे लेकिन वक्त का फेर है राजनीती में ये सब चलता है कोई सिध्धान्त नहीं है नेताओं का आज की तारिख में जहां टिकट मिले उसी पार्टी के हो लेते हैं जो पार्टी टिकट दे दे नेता उसी में चला जाता है सिध्धान्त तो कहीं दूर दूर की चीज राजनीती में बची ही नहीं है अब दूसंत चोटाला फिर 2019 के फार्मूले को खोज रहे हैं कि जिससे उन्हें कोई सफलता मिल जाए उनके कुछ विधायक जीत कर आ जाएं और वो फिर इस्तिती में हो कि उनके बिना कोई सरकार ना बन सके हलाकि वो दावा कर रहे हैं जैसा कि मैंने कहा कि हम नब्बे की नब्बे सीटों पर चुनाव लड़ेंगे लेकिन जो सूत्र बता रहे हैं कि वो कुछ रही सीटों पर ध्यान देंगे जहां जीतने की संभावना हो सकती है हो सकता है कि नब्वे में से आधे पर भी ये ध्यान ना दे पाएं जहां इन्हें संभावना दिखती है लेकिन सबसे पहला तो जो सवाल है कि उन्हें कंडिडेट में मिलने खड़े करने के लिए जो अपने थे वो छोड़ का चले गए अब फिर उन्हें यहीं उम्मीद है कि कांग्रेस के जो विधायक जिनको टिकट नहीं मिलीगी और भाजपा के वो विधायक जिनको भाजपा टिकट नहीं देने जा रही है और भाजपा के जो 40 विधायक जीते थे कहा जा रहा है कि दर्जनों सिटिंग एमेलेज की टिकट कटने वाली है जिसमें मिनिस्टर भी स आमिल हैं तो सबसे बड़ी आस आसा उमीद दुसन चौटाला के लिए जे जेपी के लिए बस ये बागी विदायकी हो सकते हैं जिन को कांगरेस टिकट नहीं देगी जिन को भाजपा टिकट नहीं देगी या ऐसा भी हो सकता है कि जिन को अभे चोटाला टिकट ना दें वो चुनाव लड़ने के लिए मजबूरी में फिर दुसेंच चोटाला का जेजेपी का दामन थाम लें तो दोस्तो जो सक्ता में पार्टी रही आज उसकी ये हालत हो चुकी है जो जानकार है जो चर्चा है उस चर्चा की अनुसार तो जजपा के हालात बहुत अच्छे नहीं हैं अच्छे होते तो अपने ही क्यों छोड़ कर जाते लेकिन दुसेंच चोटाला एक राजनितिक परिवार से है चौद्रियों परकार चोटाला के पोते हैं राजनिती उनकी रग रग में भरी हुई है तो उन्हों ने राजनिती तो करनी है अब देखने की ये बात है कि जब एक अक्तूबर को चुनाब परिडाम निकलेंगे तो जजपा की इस्तिथी 2019 से बहतर होगी या 2019 जैसी होगी या फिर बहुत नीचे जजपा पहुँच जाएगी जैसी की संभावना है तो दोस्तो ये था हमारा जजपा की बारे में आकलन वहाँ जहां भाजपा और सबसे ज़्यादा कान रेस में टिक्तों के लिए मारा मारी हो रही है एक एक सीट के लिए दर्जनों नेताओं नामांकन भरा हुआ है आवेदन दिया हुआ है वहीं जजपा को या दुसन चोटाला को उम्मिदवार खोजने में पसीना आ रहा है तो दोस्तों देखते रहें ये देश रोजाना मिलते हैं हम कल फिर नए एपिशोड में नए बुद्धे के साथ हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सबस्क्राइब करें देश रोजाना के यूट्यूब चैनल को और नए वीडियो की नौटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन ज़रूर करें अगर आप ये वीडियो फिस्बुक या इंस्ट्रेग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें